साथियो आदाब आपका इस्तखबाल है हमारे चैनल श्रमय अर्दु हिंदी में आज हम पढ़ेंगे क्लास 10th and 12th का डेटा एंट्री का सबक नमबर 3 देखे 10th हो या 12th हो दोनों की एई बूक्स हैं और सेम ही लेसन है और इनमें जो सबक नमबर 3 है वो तकरीबन सब दोनों में सेम ही है सबक नमबर 3 में खोल के दिखा देता हूँ आपको पहले उसके बाद जो हम उसको पढ़ें यानि word basis of word processing word processing से बुनियादी बात है तो चलिए मेरे notes बनानी है पहला question पढ़ते हैं बिना वक्त जाय की आप क्या समझते हैं ऐसा आ सकता है एक विफाकी लाइन एक मुक्तसर खत कशीदा की तरह जो दस्तावीस के आफिर में नजर आती है सिर्फ इसी विफाकी नजर आती है जो word menu में हो और ये ही document mark end of the document के लाती है ये निशान आपको बताता है कि दस्तावीस खतम होगा है इस तरह से ये point आ जाता है मतलब end जब यहाँ पे end होगी है दस्तावीस और खतम होगा है इसके बाद दूसरा इसका सवाल है कि नए दस्तावीस की तश्कील बनाने के तरीका लिए मतलब नया डोकॉमेंट नया पेज ले रहा हो तो कैसे लेंगे वैसा आपको पताईए नए दस्तावीस को खोलने के लिए मुंद्ध ये तरीकों का इस्तेमाल करते है मेन्यू बार में न्यू डोकॉमेंट के बटन पर क्लिक कीजिए या कीवोड से कंट्रोल एंड के दबाए लेकिए मैं दिखाता हूं आपको इमेंज में नहाप मेन्यू बार में आएंगी और न्यू डोकॉमेंट पर क्लिक करके क्रियेट अकाउंट पर और यहां पर क्रिय सेफ करना से भी कर सकते हैं न मौझूदा दस्ताविज ने 20 को मैफूस सेफ करने के लिए मंदर जयर मेन्यू बार में सेफ बटन पर क्लिक कीजिए या कीवोड से कंट्रोल एस को दबाएं देखें यहां दिखाये तो इस से बटन पर क्लिक करेंगे आप इससे भी सेफ ब दूसरे यूजर्स की पॉस्ट से दूर रखने के लिए क्या इधामात है मतलब कैसे आप दूसरे से सेव कर सकते तो पासवर्ड लगा सकते word 2007 में दस्तावीश को खोलने या word पासवर्ड सेट करने का तरीखा जहां पे लिखा है माइक्रो सॉफ्ट वियर के दस्तावीश खोलें माइक्रो सॉफ्ट ऑफिस पर किलिक करें सेव एस पर किलिक करें सेव एस पर जब आप किलिक करेंगे ट्वीश बटन पर किलिक करें और जर्नल स्ट्रक्चर पर किलिक करें सेव मेफूस करें और बटन पर क्लिक करें तो बहुत आसान है यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ और पर पर पासष दाल में इस Zw हो जाए इसके बाद अगे पांच भा क्वर्ण मेंद्ध कणैumbling मैन्यू क्या है मैंद्ध कर डया इपरेशिंशल्ड एक मजमूँ फाली आप application को सारीफ को पेश कर जाता है था कि सारीफ यूजर्स को मालुमात को तलाश करने या प्रोग्राम को फंक्शन को अंजाम देने में मदद कर सकता है जैसे अगर वर्ट के गुजिश्ता वर्जिन में वाकिफ हैं तो आप वर्ट दोदासाथ के मेनु की बनावर्ट में ज्यादा फर्क पाएंगे वर्ट दोदासाथ के देख मुफ्तलिफ टैप्स फराम किया गाएं मसला नहुं इंसाट पेज लियाउट रेख यह सब चीज होती हैं टूलबार्ट यह सारी चीजस्ट इंदर होती है फाई एडिनसाट ओरमेट यह सब चीज़य मेनु के लाते हैं आप जैसे अटल का मेनु होता है उसमें क्या क्या होता है ऐसी सब यह मेनु आप इसका लाज शॉटकट कीज है तो जरूरी शॉटकट कीजे यह से फाइल ओप लिए अगर आपको कोई दूपी, select all entire, control A से सारा text select, cut के लिए control X, copy के लिए control C, paste के लिए control B, जो copy कराव से दुबारा, undo के लिए control Z, redo के लिए control Y, bold के लिए control B, italic के लिए control, इस तरह आप अपने documents को save कर सकते हैं, और इस तरह आपका पूरा काम हो जाएगा, उम्मीर है कि आप आपको ये जो वीडियो, छोटी सी मैंने बनाई, आपके लिए पसंद आगे होगी, वीडियो पसंद आई, तो like करिए, share करिए, comment करिए, और अगर आपको कोई doubt है, आपको admission कराने, इस निमें, और N.I.S. में तो आप उनसे contact कर सकते हैं, मेरा नंबर 9936108-3223, वीडियो को आपको जो इस आपके लेगा, आपको येजिए इस आपको को कर दोदिए